आपको याद होगा कुछ टाइम पहले jio और airtel ने अपना सबसे सस्ता 10 एमबीपीएस वाला प्लान मार्केट में लॉन्च किया था। तो इन दोनों प्लान्स में भाई एज सच कोई डिफरेंस हमें देखने के लिए नहीं मिलता है ऊपर ऊपर से, बट इन दोनों प्लान्स में अगर हम डिटेल में देखें तो भाई काफी ज्यादा डिफरेंस है। तो हमने पूरा कैलकुलेशन किया इन दोनों प्लान्स का। इस वीडियो में आपको पूरा डिटेल में बताएंगे कि भाई क्या क्या डिफरेंस है इन दोनों में, एंड एंड में आपको बताऊंगा कि इन दोनों में से कौन सा प्लान आपको लेना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे जो टेन एमबीपीएस वाला jio का प्लान है ना, वो वन नाइन्टी एट रुपीज का आता है, जिसमें यहाँ पे अनलिमिटेड कॉलिंग और Unlimited data आपको देखने के लिए मिलेगा। बाकी airtel का जो प्लान है वो वन नाइन्टी नाइन रुपीज का है एंड यहाँ पे आपको सेम वही अनलिमिटेड कॉलिंग और Unlimited data आपको देखने के लिए मिल जाएगा। बाकी ये जो दोनों प्लान है ये दोनों पोस्टपेड प्लान है एंड यहाँ पे पोस्टपेड प्लान है तो आपको अट्ठारह परसेंट का जीएसटी भी इन प्लान्स पे आपको देना पड़ेगा। एंड इसी के साथ ही साथ आपको ये प्लान एक दो महीने के लिए नहीं मिलेगा। ये अगर प्लान आपको लेना है तो यहाँ पे आपको पांच महीने के लिए ये प्लान ऑप्ट करना पड़ेगा, तभी जाके आपको मिलेगा। एंड जो भी नए कस्टमर है उन्हीं के लिए ये प्लान बनाया गया है। जो लोग ऑलरेडी ये jio Fiber या फिर Airtel Fiber यूज कर रहे हैं उनको अगर थर्टी एमबीपीएस या फिर हंड्रेड एमबीपीएस से टेन एमबीपीएस में शिफ्ट करना होगा तो वो भाई नहीं कर सकते। तो यहाँ पे अब हम jio के प्लान्स को डिटेल में आपको समझा देते हैं कि भाई कितना क्या क्या लग रहा है, तो आपको प्रॉपर एक डिटेल मिल जाएगा। तो देखिए यहाँ पे वन नाइन्टी एट रुपीज का इनका प्लान है जो कि आपको पांच महीने के लिए लेना होगा। तो यहाँ पे टोटल जो कॉस्ट आएगा वो नौ सौ नब्बे रुपए आएगा एंड यहाँ पे नौ सौ नब्बे रुपए पे आपको अट्ठारह परसेंट का जीएसटी भी लगाना है। एंड ये सब लगाने के बाद यहाँ पे ये जो प्लान हो जाएगा वो ग्यारह सौ अड़सठ रुपए का होगा। एंड इसी के साथ यहाँ पे पांच सौ रुपए आपको वन टाइम इंस्टॉलेशन चार्ज भी आपको यहाँ पे पे करने पड़ेंगे। एंड जो इंस्टॉलेशन चार्ज है वो आपको वापस नहीं मिलेगा जब आप कनेक्शन वापस करेंगे। तो यहाँ पे क्या है कि ये वन टाइम नॉन रिफंडेबल यहाँ पे इंस्टॉलेशन चार्ज आपसे पांच सौ रुपया लिया जाएगा जब भी आप ये कनेक्शन बुक करेंगे। तो टोटल जो कॉस्ट होगा वो सोलह सौ अड़सठ रुपए आपको टोटल पे करने पड़ेंगे फॉर फाइव मंथ। बाकी यहाँ पे जो अनलिमिटेड कॉलिंग आपको दिया गया है ना, यहाँ पे jio में क्या है कि आपको jio ज्वाइन नाम का एक एप्लीकेशन प्ले स्टोर पे मिलता है, उसको आप अपने स्मार्टफोन में डाउनलोड करके यहाँ पे लॉगिन कर लेते हैं तो आप वहाँ से अपने लैंडलाइन कनेक्शन को फ़ोन से ही ऑपरेट कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे बहुत सारे लैंडलाइन फ़ोन भी मार्केट में मिलते हैं, तो यहाँ पे हमने टेस्ट करा भी था, तो आप वो भी परचेज़ कर सकते हैं। तो लैंडलाइन फ़ोन लेना हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेकआउट कर लेना, वहाँ पे हमने मेंशन कर दिया है। बाकी यहाँ पे जो इनका Unlimited data है ना, यहाँ पे भाई बहुत ज़्यादा झोल है एंड इसको थोड़ा सा मैं टाइम लूँगा, उसके बाद आपको एक्सप्लेन करूँगा। उससे पहले मैं आपको airtel के प्लान्स के बारे में बता देता हूँ डिटेल में। तो यहाँ पे जो airtel का प्लान है ना वो वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ का है और इसको भी आपको पाँच महीने के लिए ऑप्ट करना ही पड़ेगा। तो यहाँ पे जो टोटल कॉस्ट आएगा आपका वो नौ सौ पंचानवे रुपये आएगा एंड प्लस अट्ठारह परसेंट का जीएसटी आप लगा देंगे तो ग्यारह सौ चौहत्तर रुपये टोटल कॉस्ट आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। एंड इसके साथ ही साथ आपको यहाँ भी पाँच सौ रुपये का नॉन रिफंडेबल इंस्टॉलेशन चार्ज आपको यहाँ भी पे करने पड़ेंगे। तो टोटल जो कॉस्ट आएगा Airtel Fiber का वो यहाँ पे आएगा सोलह सौ चौहत्तर रुपए। एंड ये आपको फर्स्ट टाइम पे करना पड़ेगा फॉर फाइव मंथ प्लान। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे jio से छह रुपए एक्स्ट्रा है airtel. बाकी भाई इतना ही कम डिफरेंस नहीं है। अभी मैं आपको पूरी बात बताता हूँ। तो देखिए यहाँ पे क्या है ना कि airtel में जो Unlimited data आपको दिया गया है, इसमें नॉर्मल जो airtel fiber के प्लान्स आते हैं वहां पे आपको तीन हजार तीन सौ तैंतीस जीबी आपको डेटा यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। एंड यहाँ पे क्या है कि भाई jio में jio में आपको सिर्फ और सिर्फ हज़ार जीबी ही आपको लिमिट यहाँ पे दिया गया है। तो एक्चुअल में देखा जाए तो airtel में यहाँ पे कोई भी भेदभाव नहीं है, जैसा उनके बाकी प्लान्स में है वैसे आपको तीन हज़ार तीन सौ तैंतीस जीबी आपको airtel के इस वाले प्लान में भी देखने के लिए मिल जाएगा। तो यहाँ पे airtel का जो डेटा है वो अनलिमिटेड हम बोल सकते हैं, बट यहाँ पे जो jio का डेटा है ना भाई एक हज़ार जीबी आपको सिर्फ यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। तो भाई यहाँ पे अगर आपने एक हज़ार जीबी खत्म कर दिया तो यहाँ पे इन्होंने प्लान्स भी अलग से बना के रखा है। एंड वो जो प्लान है वो है पाँच सौ पचपन रुपए का। यहाँ पे आपको एक हज़ार जीबी पूरे मंथ में मिल जाएगा एंड यहाँ पे फिर वही लिमिट आपको मिल जाएगा। तो पाँच सौ पचपन प्लस जीएसटी आपको यहाँ पे इसके लिए पे करना पड़ेगा। बाकी जो सेकंड प्लान है वो है यहाँ पे पंद्रह सौ पचपन रुपए का एंड यहाँ पे आपको तीन हजार जीबी का लिमिट आपको देखने के लिए मिल जाएगा। एंड वही है कि भाई मतलब क्या ही चल रहा है यहाँ पे, airtel ने अनलिमिटेड दे रखा है बट jio ने प्लान ही बना के रखा है। मतलब मुझे लगता है कि जो टेन एमबीपीएस वाले यूजर है ना वो हजार जीबी उनका सही रहेगा, मतलब उनको ये प्लान लेने की जरूरत नहीं है। लेकिन इन केस अगर आपको चाहिए ज्यादा, मतलब आपका लिमिट क्रॉस हो गया तो यहाँ पे आप प्लान्स रिचार्ज भी कर सकते हो, jio ने ऐसा ऑप्शन दे रखा है। और यही नहीं, यहाँ पे इन्होंने स्पीड बूस्टर वाला भी इस प्लान के लिए अलग से कुछ प्लान्स बना के रखे हैं। तो किसी किसी दिन आपको अगर ऐसा फील होता है कि भाई हमको यहाँ पे थर्टी एमबीपीएस थोड़ा स्पीड चाहिए या फिर हंड्रेड एमबीपीएस स्पीड चाहिए, तो यहाँ पे आप स्पेशली इनके कुछ प्लान्स हैं जो आप रिचार्ज करके थोड़ा सा अपना स्पीड बूस्ट कर सकते हैं। एंड वो जो प्लान है वो आप देख सकते हो स्क्रीन पे, जो कि एक दिनों के लिए यहाँ पे इक्कीस रुपए में तीस एमबीपीएस का प्लान मिलेगा एंड यहाँ पे एक दिनों के लिए बत्तीस रुपए में आपको हंड्रेड एमबीपीएस का प्लान देखने के लिए मिल जाएगा। तो सिमिलरली आप देख सकते हो दो दिनों के लिए और सात दिनों के लिए ये प्लान्स आपको स्क्रीन पे देखने के लिए मिल रहे होंगे। तो ये प्लान आप यहाँ पे रिचार्ज कर सकते हैं स्पीड बूस्ट करने के लिए। अगर आप चाहते हैं इंटरनेट के साथ साथ आप सेट टॉप बॉक्स भी ऑप्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पे jio में क्या है ना कि आपको दो ऑप्शन मिल जाता है। सबसे पहला 198 के साथ अगर आप सौ रुपए एक्स्ट्रा पे करते हैं तो यहाँ पे क्या है कि आपको 400 Live Tv Channels मिल जाएंगे एंड छह ओटीटी ऐप्स का सपोर्ट मिल जाएगा। साथ ही साथ आपको यूट्यूब प्रीमियम का भी सपोर्ट आपको यहाँ पे मिल जाएगा। इसी के साथ अगर आप दो सौ रुपए 198 के साथ यहाँ पे पे करते हैं तो यहाँ पे क्या है कि फ्री सेट टॉप बॉक्स तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ ही साथ 550 Live Tv Channels और 14 ओटीटी ऐप्स का सपोर्ट आपको मिल जाएगा एंड यूट्यूब प्रीमियम का भी सपोर्ट आपको jio के अंदर यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। बाकी अगर हम airtel की बात करें तो airtel में क्या है कि आपको सौ रुपए का ऑप्शन नहीं मिलता है, यहाँ पे आपको दो सौ रुपए एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा, यानी कि 199 का प्लान प्लस दो सौ रुपए आप अलग से और पे करते हैं तो यहाँ पे आपको ये वाला प्लान मिल जाएगा, जिसमें क्या है कि आपको यहाँ पे फ्री राउटर और ये सब तो मिलेगा, airtel एक्सट्रीम बॉक्स भी फ्री में मिलेगा जैसा jio में है वैसा यहाँ पे भी है। एंड यहाँ पे क्या है कि साढ़े तीन सौ Live Tv Channels आपको मिल जाएंगे। एंड यही है कि आपको टोटल इसका जो कॉस्ट है वो तीन हजार रुपये पड़ेगा विथ जीएसटी एंड पाँच सौ रुपये इंस्टॉलेशन चार्ज सब कुछ लेने के बाद। बाकी यहाँ पे कौन कौन से Live Tv Channels इसमें मिल रहे हैं इसके बारे में अगर आपको जानना है तो आप हमारे ब्लॉग पे जाके देख सकते हैं, हमने डिटेल में वहाँ पे आर्टिकल लिख रखा है एंड वहाँ पे आपको सब कुछ पता चल जाएगा कि कौन से कौन से Live Tv Channels आपको इन प्लान्स में यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। बाकी ज्यादातर लोग को शायद ये ना पता हो कि यहाँ पे जो ये जो 10 एमबीपीएस का प्लान है एक्चुअल में जो स्पीड आपको देखने के लिए मिलेगा एक्चुअल में वो है 1.25 एमबीपीएस, यानी कि ये जो बड़ा बी होता है और छोटा बी होता है, इन दोनों में डिफरेंस होता है। एंड इसके बारे में हमने एक वीडियो रिसेंटली बनाया था एंड आपको पूरा डिटेल में बताया था। बाकी काफ़ी ज़्यादा लोगों ने ये कहा कि भाई हमारा 30 एमबीपीएस या फिर 100 एमबीपीएस का प्लान है और हमें इतना ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है इसकी, तो क्या हम इसे 10 एमबीपीएस में शिफ्ट कर सकते हैं? नहीं भाई, ऐसा नहीं हो सकता है, क्योंकि भाई कंपनी चाहती है कि आप बड़े वाले प्लान के साथ ही रहो। एंड ये जो 10 एमबीपीएस वाला प्लान है वो सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे न्यू यूजर के लिए ही है। मतलब न्यू यूजर अगर आप 10 एमबीपीएस से 30 एमबीपीएस पे जाना चाहते हो तो आप जा सकते हो, बट 30 एमबीपीएस से आप 10 एमबीपीएस में बिल्कुल भी आप नहीं आ सकते। तो ये स्ट्रिक्ट रूल बनाया गया है इस प्लान को लेके, तो होना चाहिए ऐसा कुछ चेंज वाला सीन, बट नहीं है। तो यहाँ पे मेरा एक फ्रेंड है जिसने यहाँ पे रिसेंटली 10 एमबीपीएस वाला airtel का प्लान यहाँ पे लिया था। तो यहाँ पे भाई कितना स्पीड मिल रहा है वो आप साइड में देख लेना थोड़ा सा, एंड वहाँ पे पूरा उसने स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके भेजा है तो आप देख लेना। बाकी यहाँ पे उससे मैंने पूछा कि भाई कितना क्या कैसे चल रहा है, तो वो बोलता है कि भाई वीडियो जो है वो 1080p स्मूथली चल जाता है। अगर हम मोबाइल डेटा से कंपेयर करें तो यहाँ पे क्या होता है कि मोबाइल डेटा और जो फाइबर का स्पीड है वो, जैसे मोबाइल डेटा में क्या होता है कंसिस्टेंट स्पीड आपको नहीं मिलता है, बट फाइबर यूज करने का फायदा यही है कि यहाँ पे आपको एक कंसिस्टेंट 1 एमबीपीएस का स्पीड तो मिल ही जाता है। बाकी 1.25 अगर हम राउटर से ज़्यादा पास में रहते हैं तो वहाँ पे हमें स्पीड देखने के लिए मिल जाता है। तो उसने कुछ ऐसा बताया, तो ऐसा ही होता है। और हाँ, मैं आपको बता दूं कि भाई ये जो अनलिमिटेड कॉलिंग आपको मिलता है ना, यहाँ पे jio में क्या है कि jio ज्वाइन ऐप डाउनलोड करके आप यहाँ पे अनलिमिटेड कॉलिंग कर सकते हैं। साथ ही साथ आप लैंडलाइन फ़ोन भी अपने राउटर से कनेक्ट करके यूज़ कर सकते हैं। बट airtel में ऐसा नहीं है, airtel में सिर्फ और सिर्फ आपको लैंडलाइन फ़ोन ही परचेज़ करना पड़ेगा एंड वो राउटर से कनेक्ट होगा, उससे आप सिर्फ यहाँ पे कॉलिंग कर सकते हैं। तो लैंडलाइन फ़ोन परचेस करना हो तो लिंक चेकआउट कर लेना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। तो अब हम बात कर लेते हैं कि भाई कौन सा हमें फाइबर लेना चाहिए 10 एमबीपीएस वाला। तो देखिए, अगर आपका यहाँ पे नीड है भाई ओटीटी भी आपको लेना है, तो ओटीटी अगर आपको चाहिए तो मैं तो कहूँगा आप jio के साथ जाओ, क्योंकि jio में क्या है कि ओटीटी में काफ़ी सारे सब्सक्रिप्शन आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। एंड आप 200 वाले प्लान के साथ जाना, यानी कि आप 198 प्लस 200 वाला प्लान लेना एंड इसमें आपको काफ़ी मतलब सारी चीज़ें देखने के लिए मिल जाएंगी। तो 14 ओटीटी ऐप्स का सपोर्ट मिल जाएगा और कुछ Live Tv Channels भी मिल जाएंगे। तो ये सही होगा ऑप्शन आपके लिए। बट अगर आपको ओटीटी नहीं चाहिए तो मैं तो कहूँगा भाई airtel के साथ जाओ, क्योंकि airtel में क्या है कि यहाँ पे आपको Unlimited data ही मिलेगा। मतलब यहाँ पे एक हज़ार जीबी का कैप नहीं है, यहाँ पे आपको तीन हज़ार तीन सौ तैंतीस जीबी आपको पूरे महीने में यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएंगे। तो airtel एक बढ़िया ऑप्शन है इंटरनेट यूजर्स के लिए। बाकी अगर आपको ओटीटी और सेटअप बॉक्स के साइड में जाना है तो आप jio के साथ भी जा सकते हैं। तो I hope आपका सारा डाउट हमने क्लियर कर दिया होगा। अगर फिर भी अगर आपका कोई सवाल है तो आप कमेंट सेक्शन में हमें बता सकते हैं। बाकी इस वीडियो को लाइक करके आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि ऐसी वीडियोज मैं लाता रहता हूँ। तो मैं मिलता हूँ आपसे फिर किसी नए वीडियो के साथ। बाय।